नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का सत्या एक्सीलेंट यूट्यूब चैनल पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है मेट्रो रेल के अंतर्गत, जिसका साथियों लोकेशन रखा गया है कोलकाता। यदि आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है और कब तक ये फॉर्म भरा जाएगा, इसकी पूरी जानकारी आपको देने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको नोटिफिकेशन का डेट यहां पर दिखा देता हूं, ध्यान से देखिएगा। पाँच बारह दो हज़ार तेईस की डेट को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी जानकारी दिया था। उसके बाद आप यहां पर इसका क्लोजिंग डेट का भी फॉर्म का देख सकते हैं। चार एक दो हज़ार चौबीस की डेट को ये जो फॉर्म है आपका अप्लाई होना बंद हो जाएगा। तो जो भी छात्र फॉर्म को भरना चाहते हैं वो चार जनवरी दो हज़ार चौबीस से पहले ही आप फॉर्म को अप्लाई कर लीजिएगा। तो चलिए यहाँ पर बात करते हैं I T I छात्रों के लिए यहाँ पर कौन कौन सा यहाँ पर ट्रेड मांगा गया है जिसके अंतर्गत आप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो जैसे कि मैं आपको यहाँ पर जूम करके दिखा दूँ, आप यहाँ पर ट्रेड देख सकते हैं। फीटर ट्रेड के लिए टोटल यहाँ पर तिरासी सीट खाली है, इलेक्ट्रीशियन के लिए यहाँ पर अट्ठाईस सीट खाली है, मशीनिस्ट के लिए नौ सीट खाली है, वेल्डर ट्रेड के लिए यहाँ पर नौ सीट खाली है। इसके बाद टोटल आपको यहाँ पर सीट काउंट करके दिखा दिया गया है, एक सौ उनतीस टोटल सीटों पर यह भर्ती निकल के आ रही है। नीचे आप आएंगे साथ ही स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर एक्स सर्विसमैन के लिए जो छूट दी जाती है इसके बारे में यहाँ पर जानकारी दिया गया है और क्वालिफिकेशन के बारे में यहाँ पर आपको डिटेल में जानकारी देखने को मिल जाती है। तो यदि बात करें क्वालिफिकेशन का तो इसमें यहाँ पर मेट्रिकुलेशन मतलब कि दसवीं पास मांगा जा रहा है और साथ में ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, आपका जो दसवीं पास होना चाहिए वो टेन प्लस टू सिस्टम के अंतर्गत है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। साथ में आपका जो यहाँ पर मांगा गया और यहाँ पर वो आपसे ये कहा जा रहा है कि आपका जो होना चाहिए दसवीं में कम से कम पचास परसेंट मार्क आपका होना चाहिए, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद यहाँ पर टेक्निकल क्वालिफिकेशन की बात किया जाए तो इसमें आपका I T I का मांगा जा रहा है और ये आपका I T I जो आपका होना चाहिए केवल केवल एन सी वी टी से ही स्वीकार किया जाएगा। एस सी वी टी वाले बिल्कुल फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथ ही स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर एज के बारे में आपको जानकारी देखने को मिल जाती है। तो कम से कम आपकी उम्र पंद्रह साल होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा चौबीस साल, और जो आपका उम्र काउंट किया जाएगा वो एक एक दो हज़ार चौबीस की डेट से आपका उम्र काउंट किया जाएगा। यदि आपकी उम्र पंद्रह से चौबीस वर्ष हो जाती है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ इसमें आपको ये भी जानकारी दे दिया गया है कि जो छात्र एस सी एस टी के अंतर्गत आते हैं उनको पाँच साल की छूट है और जो छात्र ओ बी सी के अंतर्गत आते हैं उनको तीन साल की छूट है और जो छात्र अदर के अंतर्गत जाते हैं जैसे कि पी डब्ल्यू बी डी के अंतर्गत आते हैं उनके लिए यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी के अनुसार यहाँ पर अलग अलग छूट देखने को मिल जाती है।
नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर आपको जो ट्रेनिंग दी जाएगी उसका लोकेशन आपको देखने को मिल जाता है और ट्रेनिंग के दौरान जो पेमेंट दिया जाएगा उसके बारे में यहाँ पर पूरी जानकारी दे रखी है। तो इसमें जो आपका लोकेशन रखा गया है वो आपका कोलकाता रखा गया है और ट्रेनिंग के दौरान जो पेमेंट आपको दिया जाएगा, जो भी इसका मेट्रो का रूल है उसी के अंतर्गत आपको यहाँ पर पेमेंट दिया जाएगा। अब बात करते हैं कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है। तो how to apply में यहाँ पर पढ़ेंगे तो एक यहाँ पर वेबसाइट दिया गया है जो कि apprenticeship India dot O R G, यहीं से आपका फॉर्म को अप्लाई किया जाएगा, जो कि इसका मैं link दे दूंगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो सबसे पहले आप वहां पे रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। यदि आपको जानकारी नहीं कि कैसे रजिस्ट्रेशन किया जाता है तो उसका link भी आपको मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसके बाद साथियों यहाँ पर ये जो फॉर्म है आपको ऑफलाइन भरना है। सबसे पहले वहाँ पे रजिस्ट्रेशन करना है और इसके बाद ये जो फॉर्म है आपका ऑफलाइन भरना है और ये जो आपका पोस्टल जो आपका लगेगा इसमें आपको सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। और यहाँ पर जो आपको लोकेशन देखने को मिल जाता है यहाँ पर यहाँ से आपका शुरू होता है और इसी लोकेशन पे आपको भेजना है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसी लोकेशन पे आपको पूरे तरीके से फॉर्म को भर के और इसी लोकेशन पे भेजना है। अब फॉर्म आप कहाँ से प्राप्त कर पाएंगे तो देख चलिए मैं आपको फॉर्म भी दिखा देता हूँ। देखिए ये रहा आपके सामने फॉर्म। सबसे पहले आपको इसको आसान तरीके से भरना है, कोई यहाँ पर ज़्यादा आपका हार्ड नहीं है। और यहाँ पर भी आपको लोकेशन देखने को मिल जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं है। ऊपर भी यहाँ पर लोकेशन दिया गया तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर सबसे पहले आप यहाँ पर कैटेगरी चूज कीजिए, आप किस कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। इसके बाद यहाँ पर फोटो चिपकाइए। यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपसे नाम पूछा जाएगा, फादर नाम। इसके बाद यहाँ पर date of birth, mobile number, email I D, उम्र आपसे पूछा जाएगा। ये सभी जानकारी आप सिंपली भर के आप यहाँ पर यहाँ पर डाक के माध्यम से आप भेज सकते हैं। अदर कोई भी आपको जानकारी चाहिए इसके बारे में, जो आपको कन्फ्यूजन हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी।